ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं Baat Pate Ki. हाथरस हादसे में मरने वालों की संख्या एक सौ तेईस पहुंच गई है, लेकिन बाबा साकार हरि अभी भी फरार है। जो बाबा ये दावा करता था कि उसके दर्शन मात्र से सारे कष्ट दूर हो जाएंगे, वो खुद सामने नहीं आ रहा।
इस भगदड़ में जिन लोगों ने अपनों को खो दिया और जो लोग भगदड़ के दौरान खुद वहां मौजूद थे, वो भी अब ये कह रहे हैं कि इसमें बाबा का कोई दोष नहीं है, क्योंकि बाबा इंसान नहीं बल्कि स्वयं ईश्वर है और भगवान कभी दोषी नहीं होते।
आपने कहा कि वो परमात्मा है, तो इतने सारे लोग घायल हैं, तो बाबा क्यों नहीं आ रहे उनको ठीक करने के लिए, उनको समझाने के लिए? इतने इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया है, घटना हो गई है।
देखो, ये तो हम बता रहे हैं कि प्रभु जी से मेरे दिल पे मेरे भी लगी है। हम मनुष्य से बहुत प्यार करता हूँ, बहुत करता हूँ। जब हमारे दिल पे लगी है तो प्रभु जी के क्या हाल हो रहा होगा।
बाबा के भक्तों को ये लगता है कि बाबा साकार हरि ही परम ब्रह्म है, जिन्होंने इस दुनिया को बनाया है और इसलिए इस हादसे के लिए बाबा दोषी नहीं हो सकते। इतने बड़े हादसे के बाद भी आज तमाम ऐसे भक्त थे जो बाबा के आश्रम में सिर्फ उनके दर्शन मात्र को पहुंचे थे।
बाबा नारायण साकार हरि अभी भी भक्तों के पहुंच से दूर है, लेकिन बाबा भीतर है या फिर नहीं है, इस पर सस्पेंस है। भक्त दरवाजे पर यहाँ पर हाजिरी लगा रहे हैं, मत्था टेक रहे हैं और ये उम्मीद कर रहे हैं कि उनके जो हरि हैं उन्हें दर्शन देंगे और आज वो बाहर आएंगे।
इस हादसे के बाद लोगों को एक बात समझनी चाहिए कि ये ना तो धर्म है और ना ही किसी का इस धर्म का कोई चमत्कार है। ये सिर्फ और सिर्फ अंधविश्वास है और अंधविश्वास का कोई धर्म नहीं होता। जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, बाबा के कई और काले कारनामे सामने आ रहे हैं।
और हाथरस में हुए हादसे के बाद बाबा साकार हरि का दूसरा चेहरा भी उजागर हुआ है। बाबा की कई ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं जिसमें बाबा महिलाओं से घिरा नजर आ रहा है। दावा किया जा रहा है कि बाबा कम उम्र की महिलाओं के बीच खुद को भगवान श्री कृष्ण के नए अवतार के तौर पर पेश करता था और सूट बूट पहनकर एक अफसर की तरह महिलाओं के लिए झूले पर बैठकर एक विशेष दरबार लगाता था। आरोप तो यहाँ तक लगाए जा रहे हैं कि बाबा आश्रम में महिलाओं को रखने का शौकीन है और वो कलयुग में खुद को भगवान कृष्ण का अवतार बताकर महिलाओं को आकर्षित करता था, उन्हें विशेष दरबार लगाने के बहाने से आश्रम बुलाता था।
बाबा नारायण साकार हरि खुद को भगवान से भी बड़ा बताता है, जबकि इसकी सच्चाई ये है कि ये सूट बूट पहनता है, महंगी घड़ी पहनने का शौकीन है और इसने तो अपनी प्राइवेट आर्मी भी बना रखी है।
और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बाबा की इस आर्मी में महिलाएं भी शामिल हैं, जो बाबा के चारों तरफ सुरक्षा घेरा बनाकर बाबा को सिक्योरिटी देती हैं।
पूरे संगत के हित में न हो उनके अनुसार उसको भी रोकने की ट्रेनिंग दी जाती है।
हाँ, बिल्कुल दी जाती है।
क्या क्या है, लाठी भी दी जाती है।
ना, लाठी नहीं दी जाती।
लेकिन मोबाइल मोबाइल का वीडियो बनाना।
सेवादार के पास खुद लाठी होती है। जो ब्लैक कमांडर पास होते हैं उनके पास लाठी नहीं होती, जो गुलाबी सेवादार होते हैं ना उनके पास खुद लाठी होती है।
बाबा ने अपनी प्राइवेट आर्मी को तीन कैटेगरी में बांट रखा है। ब्लैक ड्रेस पहनने वाले सुरक्षाकर्मी बाबा के काफिले को घेर कर चलते हैं, वहीं पिंक यूनिफॉर्म पहनने वाले सुरक्षाकर्मी भक्तों की भीड़ को संभालने का काम करते हैं, जबकि सफेद यूनिफॉर्म पहनने वाले सुरक्षाकर्मी बाबा की हिफाजत करते हैं। और ये वही सुरक्षाकर्मी होते हैं जो बाबा के भक्तों में नए नए अंधविश्वास फैलाते हैं। बाबा अपनी इस आर्मी को नारायणी सेना कहता है, लेकिन जांच में अब सामने आया है कि बाबा जिसे अपनी नारायणी सेना कहता है, उसी आर्मी ने बाबा के दरबार के समय करीब ढाई लाख लोगों को एक पंडाल में भेड़ बकरियों की तरह बंद कर दिया था, क्योंकि ये सेवादार भीड़ के बीच से ही बाबा को पहले निकालना चाहते थे।
और बाबा की इस प्राइवेट आर्मी के खिलाफ अब पुलिस में एफ I R भी दर्ज करा दी गई है। आरोप यह है कि जब भगदड़ मची और लोग मरने लगे तो बाबा की इस प्राइवेट आर्मी ने बाबा साकार हरि को कानूनी दांव पेच से बचाने के लिए सबूत मिटाने की कोशिश की।
और एफ I R में कहा गया कि भगदड़ के बाद पंडाल से भक्तों के जूते और चप्पल को उठाकर खेत में फेंका ताकि बाबा पर कोई आरोप न लगे। वहीं एफ I R में इस बात का जिक्र किया गया कि सत्संग के आयोजकों ने अस्सी हजार लोगों की भीड़ जुटाने की बात कहकर प्रशासन से अनुमति मांगी थी, जबकि वहां ढाई लाख से ज्यादा लोग पहुंचे और जब भगदड़ मची तो ज्यादा लोग प्रभावित हुए और लोगों की मौत हो गई। वहीं Zee News के हाथ भी एक सबूत लगा है, जिसमें बाबा के सेवादार लोगों को वीडियो बनाने से रोकते दिखे। दरअसल लोगों को वीडियो बनाने से इसलिए रोका जा रहा था ताकि प्रशासन को ये बात पता न चल सके कि सत्संग में अस्सी हजार लोग नहीं बल्कि ढाई लाख लोग जुटे थे। वहीं सत्संग का वीडियो भी सामने आया, जिसमें साफ तौर पर लाखों लोगों की भीड़ दिखाई दे रही है और वीडियो में पूरा पंडाल खचाखच लोगों से भरा नजर आ रहा है।
और चलिए अब आपको बाबा के अंधविश्वास के चश्मों के बारे में बताते हैं, जिससे वो भक्तों के हर कष्ट दूर करने का दावा किया करता था। जी हाँ, सूरजपाल हर मंगलवार को रंगीन चश्मा पहनता था और अपनी दिव्य दृष्टि से भक्तों के इलाज का दावा करता था। सूरजपाल के हर रंग के चश्मे की अलग अलग कहानी है। नीले रंग के चश्मे से बीमारी ठीक करने का दावा करता था तो हरे चश्मे से भक्तों के भूत प्रेत भगाने का दावा करता था। भूरे और काले चश्मे से जिन भक्तों के जीवन में शांति नहीं है उन्हें बाबा शांति प्रदान करता था। भक्तों को विश्वास था कि चश्मा उतारते ही उन पर बाबा की दिव्य दृष्टि पड़ेगी, जिससे उनके कष्ट दूर हो जाएंगे। जबकि यही बाबा आम दिनों में नजर का चश्मा लगाता था। वहीं हाथरस की इस घटना पर एक बड़ा खुलासा भी हुआ है। बताया जा रहा है कि सत्संग शुरू होने से पहले बाबा की प्राइवेट आर्मी और पुलिस के बीच बहस हुई थी। कहा जा रहा है कि पुलिस ने भारी भीड़ जुटने पर नाराजगी जताई थी।
और सत्संग शुरू होने से पहले ही पुलिस ने बाबा के पंडाल तक आने जाने वाले रूट को ब्लॉक कर दिया था, लेकिन वहां मौजूद बाबा के ब्लैक कमांडो पुलिस वालों को पीछे करके खुद ड्यूटी में लग गए थे। बताया जा रहा है कि बाबा की सिक्योरिटी में लगे जवानों ने पुलिस जवानों से कहा कि वो सब कुछ संभाल लेंगे। यातायात से लेकर बाकी व्यवस्थाओं को बाबा की प्राइवेट आर्मी ने ही संभाल रखा था। चूंकि बाबा की आर्मी संख्या बल में पुलिस के जवानों से ज्यादा थी, लिहाजा पुलिस वालों ने उनकी बात मान ली।
घटना जब हुई तो ये लोग मौके से फरार हो गए। इनके द्वारा वहां पर किसी प्रकार का कोई सहयोग वहां की पुलिस या प्रशासनिक व्यवस्था को नहीं दिया गया।
बताया जा रहा है कि घटना के दौरान भी सेवादार आगे ही खड़े थे और जब भक्त बाबा के पैरों की धूल को लेने के लिए बढ़े भी सेवादारों ने उन्हें नहीं रोका, जिसके बाद वहां भगदड़ मच गई और सैकड़ों महिलाएं, बच्चे, पुरुष पैरों के तले दब कर रह गए।
जो आयोजक हैं, जिनकी गलतियां हैं, उनको भी दंडित किया जाएगा। जो पुलिसकर्मी या प्रशासनिक कर्मी किसी की लापरवाही है, उनके खिलाफ भी एक्शन निश्चित रूप से लिया जाएगा।
उन्होंने बताया कि सेवादार ट्रेन नहीं थे, इसलिए जैसे ही भगदड़ मचनी शुरू हुई वो हालात को फिर संभाल नहीं सके।
जिस वक्त वहां पर पुलिसकर्मी व्यवस्था को संभालने का प्रयास कर रहे थे, उस समय बाबा के सेवादारों ने पुलिसकर्मियों से झड़प की।
वो की मौत के लिए जो लोग भी जिम्मेदार हैं, फिलहाल उनकी तलाश की जा रही है। दोषियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए एस I T का गठन किया गया है। वहीं मुआवजे के तौर पर मृतक के परिवार वालों को दो दो लाख रुपए दिए गए हैं,
बाबा हरि नारायण साकार कासगंज के बहादुर नगर का रहने वाला है। पूरी दुनिया को अपने चमत्कार से वश में करने वाले इस बाबा का जादू उसके आसपास के गांव वालों पर नहीं चला।
जी मीडिया की टीम ने हरि नारायण साकार के गांव के आसपास के इलाकों का रियलिटी चेक किया।
हमें नहीं फायदा हुआ। हमें तो जब बीमार दवा दवा लाता है, दवा सही होते हैं, हम इससे सही नहीं होते।
अच्छा।
लोगों ने बताया कि बाबा के एजेंट आते थे और उसका प्रचार करते थे।
शुरू शुरू में एजेंट आते थे, बताते थे कि हम इससे सही हो गए।
अच्छा।
हाँ, पानी पीने से सही हो गए, हमारे पथरी थी पथरी भी सही हो गई, कैंसर था कैंसर भी सही हो गया।
अच्छा।
मगर हमारे लिए तो कुछ ऐसा हुआ नहीं।
लोगों ने बाबा के उंगली में चक्र दिखाने की बात को भी झूठा बताया।
अरे साहब, जब दो हज़ार दस के आसपास सत्संग भारी होता तब गए थे, दो घंटे पेड़ पे बैठे रहे, वहाँ हमें कुछ दिखाई नहीं दिया। वे कह रहे ऐसे उंगली करी, वहाँ हमें कुछ दिखाई नहीं दिया तो हम क्या करते।
बाबा हरि नारायण साकार को लेकर रोज रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। नए खुलासे के मुताबिक बाबा के आश्रमों से पिछले एक साल में कई लोग लापता हुए,
जिनका अब तक पता नहीं चल पाया। सूत्रों के मुताबिक पिछले एक साल में आधा दर्जन से ज्यादा लोग गायब हो चुके हैं। इसी कड़ी में आश्रम से इक्कीस मई को लापता हुए बाबा के भक्त बुजुर्ग महावीर की कोई जानकारी नहीं मिल पाई। उनका बेटा पिछले एक महीने से उन्हें ढूंढने के लिए आश्रम के चक्कर काट रहा है।
मम्मी पापा दो जन आए थे, यहाँ से गायब हो गए वो।
अच्छा, मम्मी भी नहीं है?
मम्मी तो घर पहुंच गई, मम्मी ढूंढती नहीं रात भर, मिले नहीं वो।
मगर यहाँ जो कार्यकर्ता से बोला ढूंढ दो, वो बोले यहाँ पर कोई मरे हुए खोने का ऐलान नहीं होता है।
हालांकि बाबा के सेवादार ऐसे आरोपों से इनकार कर रहे हैं।
प्रवासी स्थल से कहाँ खोए? यहाँ तो खोए हुए और मिल रहे हैं, यहाँ खोए हुए मिलते हैं, यहाँ कोई खोता नहीं है भैया।
कासगंज में बाबा साकार के आश्रम के बाहर लगे अंधविश्वास के हैंडपंप पर हथौड़ा चलना अब शुरू हो गया है। कासगंज में साकार के आश्रम के बाहर लगे हैंडपंप को हटाया जा रहा है।
दरअसल बाबा के सेवादारों ने पानी से इलाज का झूठ फैलाया था। सेवादार दावा करते हैं कि आश्रम के इन हैंडपंपों पर बाबा का आशीर्वाद है, जिसका पानी पीने से सभी रोग दूर होते हैं। लेकिन हादसे के बाद अब बाबा का पाखंड चूर चूर हो गया और हैंडपंप हटा दिए गए। इस बारे में जब सेवादार से सवाल पूछा तो वो भड़क गए।
पहले से बंद करो, आप लोगों ने कल से परेशान कर रखा है।
क्या क्या परेशान किया?
परेशान ये किया है कि जो यहाँ नहीं है वो सवाल करते हैं आप मुझसे।
वहीं दूसरी ओर हादसे में मारे गए सभी लोगों की पहचान हो गई है और शवों को उनके परिजनों को सौंप दिया गया है। साथ ही इस मामले में छह लोगों की गिरफ्तारी भी की गई और मुख्य आयोजक देव प्रकाश मधुकर पर एक लाख का इनाम घोषित भी किया है।
जो मुख्य अभियुक्त हैं, जो प्रकाश मधुकर हैं, उनके ऊपर एक लाख की गिरफ्तारी का जोन लेवल के ऊपर आदेश किया जा रहा है। एक लाख का जो पुरस्कार होता है वो घोषित किया जा रहा है।
हाथरस में सत्संग के बाद हुई भगदड़ में एक सौ बीस से ज्यादा लोगों की जान गई और इस सब मामले में बड़ा जो खुलासा हुआ है उसमें बताया गया कि सत्संग स्थल पर बनाई गई एक रंगोली लोगों के लिए जानलेवा साबित हुई।
क्योंकि दावा है कि रंगोली के बुरादे को लेने के लिए लोगों की भीड़ टूट पड़ी, जिसके बाद हालात बेकाबू हो गए और इतनी बड़ी तादाद में लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। बताया गया कि सत्संग स्थल पर एक बड़ी रंगोली तैयार की गई थी। दावा है कि करीब सवा दो टन बुरादे से दो सौ मीटर लंबी रंगोली तैयार की गई थी। सत्संग के बाद से इस रंगोली पर से ही सूरजपाल उर्फ नारायण सरकार हरि उर्फ भोले बाबा को गुजर कर जाना था। जैसे ही बाबा इस रंगोली पर गुजरे, भक्तों का हुजूम उस रंगोली पर टूट पड़ा। परंपरा के मुताबिक बाबा के भक्तों ने उस रंगोली को आशीर्वाद मानकर उसके बुरादे को अपने साथ ले जाने की कोशिश की।
हाथरस में सत्संग के दौरान मची भगदड़ मामले में पुलिस एक्शन मोड में नजर आ रही है। नारायण साकार हरि की तलाश में पुलिस ने बाबा के कई आश्रमों में आज दबिश डाली।
और इसी कड़ी में पुलिस मध्य प्रदेश के ग्वालियर स्थित आश्रम भी पहुंची और वहां छानबीन की। पुलिस ने आश्रम में सभी कमरों की तलाशी ली, हालांकि बाबा वहां नहीं मिला। इस दौरान वहां मौजूद सेवादारों से पुलिस ने पूछताछ की, जिसमें कई अहम जानकारियां सामने आई।
वो दस मई दो हज़ार चौबीस तक यहाँ रहे। दस मई दो हज़ार चौबीस को उनकी बिल्डिंग रामअवतार कुशवाहा जी की बिल्डिंग रामअवतार कुशवाहा जी को सुपुर्द करके वो यहाँ से मैनपुरी चले गए।
सिर्फ ग्वालियर ही नहीं बल्कि पुलिस ने मैनपुरी, हाथरस, कानपुर समेत कई ठिकानों पर नारायण सरकार हरि की तलाश में छापेमारी की, लेकिन अब तक बाबा की कोई जानकारी नहीं मिली, जिसके बाद इन आश्रमों के बाहर पुलिस वालों को तैनात कर दिया गया।
सरकार ने बड़ी सभाओं की अनुमति देने के लिए एस ओ पी पर काम करना शुरू कर दिया है। भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए सरकार ने यह फैसला लिया।
जिसके मुताबिक कार्यक्रमों की अनुमति तभी दी जाएगी जब सुविधाओं के लिए बुनियादी न्यूनतम शर्तें पूरी होंगी। UP के मंत्री असीम अरुण ने एक न्यूज एजेंसी को दिए इंटरव्यू में बताया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने फैसला किया है कि राज्य में अब ऐसी किसी भी सभा के लिए और अधिक डिटेल्ड एस ओ पी होगी, चाहे उस सभा में एक हजार लोग शामिल हो या फिर एक लाख लोग। इस दौरान असीम अरुण ने ऐसी सभाओं में नागरिक सुविधाओं के बारे में भी बताया। मसलन अस्सी हजार लोगों के लिए कितने शौचालयों की आवश्यकता है या कितने पानी के टैंकर होने चाहिए और कितने निकासी द्वार होने चाहिए। इस पर मुख्यमंत्री ने विस्तृत एस ओ पी बनाने का निर्देश दिया। साथ ही भविष्य में अनुमति केवल तभी दी जाएगी जब इन सुविधाओं का ध्यान या तो आयोजक करे या फिर किसी सरकारी एजेंसी की ओर से किया जाए। असीम अरुण ने हाथरस घटना के लिए सेवादारों को भी जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि सत्संग के आयोजकों की ओर से भी काफी लापरवाही हुई, क्योंकि सत्संग स्थल के पास पार्किंग के लिए पर्याप्त जगह नहीं थी, इसलिए बड़ी संख्या में बसें राष्ट्रीय राजमार्ग पर ही खड़ी थी,
उत्तर प्रदेश के हाथरस में भगदड़ मचने के बाद एक सौ बीस से ज्यादा लोगों की जान चली गई, लेकिन जिस नारायण साकार हरि उर्फ भोले बाबा के सत्संग में इतना बड़ा हादसा हुआ, वो बड़ी आसानी से मौके से फरार हो गया,
जिसका वीडियो अब सामने आया है। Zee News के पास मौजूद इस वीडियो में सूरज पाल उर्फ नारायण साकार हरि उर्फ भोले बाबा अपने काफिले के साथ घटनास्थल से जाता हुआ नजर आया। ये वीडियो उस समय का है जब सत्संग में भगदड़ मची थी, हर तरफ चीख पुकार सुनाई दे रही थी और लोग मदद के लिए गुहार लगा रहे थे, लेकिन इससे बाबा को कोई फर्क नहीं पड़ा और भगदड़ मचते ही ये पाखंडी बाबा नारायण साकार हरि वहां से फरार हो गया।
बाबा अपने आप को परमात्मा कह रहा था, लोगों को प्रवचन देने के लिए आया था, सत्संग देने के लिए आया था और उसके बाद जब ये हादसा होता तो बाबा किस तरीके से अपने काफिले के साथ वहां से दुम दबाकर भागता हुआ नजर रहा आ रहा है।
इस वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि भगदड़ मचते ही ये बाबा अपनी सफेद रंग की गाड़ी में सवार हुआ और वहां से निकल गया। इस दौरान बाबा के पहरेदार सड़क पर मुस्तैदी से खड़े नजर आए, जबकि बाबा के काफिले में शामिल गाड़ियां एक एक करके वहां से जाती हुई दिखाई दी। इससे पहले बाबा की तलाश में पुलिस ने मैनपुरी स्थित आश्रम में भी तलाशी ली, लेकिन वहां भी बाबा नहीं मिला।
और चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिरकार बाबा पुलिस की पकड़ में आ क्यों नहीं रहा। हम आपको बता दें कि बाबा किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का इस्तेमाल ही नहीं करता। बाबा पास में सर्विलांस डिवाइस ना होने से वो पकड़ से दूर है। इस सत्संग के आयोजकों ने भी फोन स्विच ऑफ कर दिए थे। हादसे वाले दिन पांच से आठ बजे के बीच सभी ने अपने फोन बंद कर दिए थे। पुलिस की नौकरी के दौरान बाबा लोकल इंटेलिजेंस यूनिट में काम करता था और इसी वजह से सूरजपाल को इंटेलिजेंस के काम का अनुभव था, यानी उसे पता है वो कैसे पुलिस से बच सकता है। सूरजपाल के सत्संग में वीडियो बनाने की भी मनाही थी, क्योंकि ये वीडियो अंधविश्वास के सबूत बन सकते थे। हाथरस में हुई घटना ने जहां पूरे देश को झकझोर कर रख दिया, तो वहीं समाजवादी पार्टी के नेता रामगोपाल यादव ने इस घटना को लेकर एक ऐसा बयान दिया जो अब चर्चा का विषय बना हुआ है।
क्योंकि रामगोपाल यादव ने इस घटना को मात्र हादसा करार दिया। उन्होंने कहा कि सत्संग में लोगों की भीड़ ज्यादा होने की वजह से यह हादसा हुआ।
हाथरस की घटना मेरी नज़र में एक हादसा है। उम्मीद से ज़्यादा आस्थावान लोग आ गए और इसलिए जब वो बाबा निकले तो लोग भगदड़ में कुछ ये भगदड़ हो गई, उसमें लोग कुचल के मर गए।
रामगोपाल यादव यहीं नहीं रुके, वो नारायण साकार हरि और भोले बाबा का बचाव करते दिखाई दिए।
कोई कार्रवाई बाबा खिलाफ क्यों होनी, बाबा खिलाफ होनी चाहिए।
तो वहीं अखिलेश यादव ने हाथरस घटना के लिए प्रशासन को जिम्मेदार ठहराया।
दुखद ये है कि ऐसी घटना हुई है जिसमें बड़े पैमाने पर लोगों की जान गई है। ये पूरी तरीके से जिम्मेदारी प्रशासन और सरकार की रही।
यानी इस मामले में जहां बाबा की तलाश जारी है, वहीं इस पर राजनीति भी हो रही है।
कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में शंघाई सहयोग संगठन यानी एस सी ओ की बैठक हुई, जहां भारत और चीन के विदेश मंत्रियों की आज मुलाकात हुई।
भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर और चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने गर्मजोशी से हाथ मिलाया। साथ में तस्वीर खिंचवाने से पहले उन्होंने कुछ देर बात भी की। मुलाकात के बाद विदेश मंत्री ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए बताया कि अस्ताना में सी पी सी पोलित ब्यूरो सदस्य और विदेश मंत्री वांग यी से मुलाकात हुई। सीमावर्ती क्षेत्रों में बाकी मुद्दों के जल्द समाधान पर चर्चा की गई। इस उद्देश्य के लिए राजनयिक और सैन्य चैनलों के माध्यम से प्रयासों को दोगुना करने पर सहमति जताई। एल ए सी का सम्मान करना और सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति सुनिश्चित करना आवश्यक है। साथ ही विदेश मंत्री एस जयशंकर की रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लैवरोव से भी मुलाकात हुई। इस दौरान उन्होंने युद्ध क्षेत्र में रूसी सेना के लिए लड़ रहे भारतीय नागरिकों का मुद्दा उठाया और उनकी सुरक्षित वापसी सुनिश्चित करने का अनुरोध किया।
ईरान में नया राष्ट्रपति चुनने के लिए कल मतदान होना है। कट्टरपंथी सईद जलीली और सुधारवादी मसूद पेजेशिकियान ने ईरान की राजधानी तेहरान में चुनाव प्रचार किया।
इब्राहिम रईसी की मौत के बाद हो रहे चुनाव में मसूद पेजेशकियान ईरान के लोगों के अधिकारों की रक्षा की बात कह रहे हैं, जिससे उनका समर्थन बढ़ता दिखा।
از حقوق شما، از حقوق مردم ایران، از حقوق قومیت‌ها، جنسیت‌ها، انسان‌ها و همه کسانی که هست با قدرت دفاع خواهم کرد.
वहीं कट्टरपंथी और ईरान के धार्मिक नेता खामेनेई के करीबी सईद जलीली ने ईरान के लोगों को इजरायल और अमेरिका से संभावित खतरों और ईरान की ताकत बढ़ाने की जरूरत को लेकर आगाह किया।
इससे पहले हुए चुनाव में सबसे अधिक वोट मसूद पेजेशकियान को मिले थे, लेकिन किसी भी प्रत्याशी को पचास फीसदी वोट नहीं मिलने की वजह से दोबारा चुनाव करवाना पड़ा।
ब्रिटेन में नया प्रधानमंत्री चुनने के लिए वोटिंग जारी है। मुख्य मुकाबला ऋषि सुनक की कंजर्वेटिव और मुख्य विपक्षी नेता कीर स्टार्मर की लेबर पार्टी के बीच है। ऋषि सुनक मुकाबला खत्म होने तक हार मानने को तैयार नहीं है।
चुनाव प्रचार के दौरान भी ऋषि सुनक ने अपने समर्थकों से लेबर पार्टी के खिलाफ वोट की अपील की। सुनक ने कहा, ये लड़ाई ब्रिटेन के लिए कंजर्वेटिव पार्टी के मूल्यों की लड़ाई है।
We do not surrender to Labour. We will fight for every vote. We will fight for our values and we will fight for our vision of Britain.
Rishi Sunak ने चुनाव में अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। सुनक ने अठारह महीने पहले ब्रिटेन की बागडोर संभाली। वो पहले भारतवंशी ब्रिटिश प्रधानमंत्री बने। इस बार चुनाव से पहले हुए ओपिनियन पोल में विपक्षी लेबर पार्टी की बड़ी जीत का अनुमान लगाया गया।
I can tell you, it is not over until the final whistle blows, my friends. And I can also tell you that this underdog will fight to that final whistle with your support.
अगर सुनक की पार्टी चुनाव हारती है तो कंजर्वेटिव पार्टी के चौदह साल का ब्रिटेन में अंत हो जाएगा।
देश के कई इलाकों में भारी बारिश का दौर जारी है, जिससे कई राज्यों में हालात बेहद खराब हो गए हैं। बारिश से कई जगहों पर बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए, जिससे लोगों की परेशानियां और बढ़ गई।
सबसे पहली तस्वीर राजस्थान के जयपुर की देखिए। वहां लगातार हो रही बारिश की वजह से शहर में सड़कों पर जगह जगह पानी भर गया। बारिश के पानी से लोग जूझते नजर आए। हालात का अंदाजा आप इस तस्वीर को देखकर लगा सकते हैं। सड़कों पर सैलाब बहाव नजर आया। सैलाब के बीच लोग और उनकी गाड़ियां फंस गई। कई जगहों पर बारिश की वजह से सड़कें धंस गई, जिसकी वजह से लोगों की गाड़ियां गड्ढे में फंसी दिखी, जिसे लोग खुद ही निकालते नजर आए। इसके अलावा सड़क किनारे लगे बिजली के पोल भी गिर गए। मूसलाधार बारिश की वजह से सड़कें तालाब में तब्दील हो गई। निचले इलाके में बारिश का पानी लोगों के घरों तक पहुंच गया। मौसम विभाग के मुताबिक पांच जुलाई को भरतपुर, जयपुर, उदयपुर, कोटा संभाग के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश और कहीं कहीं भारी बारिश होने की भी आशंका है।
कुछ ऐसे ही हालात आसाम में भी नजर आए। बाकी राज्यों से असम में तस्वीरें बिल्कुल अलग दिखी। वहां जोरदार बारिश के चलते इंसान ही नहीं, बेजुबान जानवर भी प्रभावित हुए।
बाढ़ की तस्वीरें नौगांव की है, जहां बारिश ने लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। नदियों का जलस्तर बढ़ने की वजह से रिहायशी इलाकों में पानी भर गया, जिससे पूरा इलाका डूबा नजर आया।
जगह जगह पर सैलाब बहता दिखा। वहीं कांजीरंगा नेशनल पार्क में बाढ़ आने के बाद हालात बद से बदतर हो गए, जिस वजह से वहां रहने वाले जानवरों के लिए कई चुनौतियां बन गई। हालात का अंदाजा आप इस तस्वीर को देखकर लगाइए। खुद को किसी तरह बचाने के लिए जानवर इधर उधर भागते दिखे। गेंडा, बारहसिंगा समेत कई जानवर बाढ़ के पानी में अपनी जान बचाने की जद्दोजहद करते नजर आए। आपको बता दें कि असम के सैंतीस जिले बाढ़ से प्रभावित हैं और करीब साढ़े सोलह लाख से ज्यादा लोग इस बाढ़ की वजह से प्रभावित हैं। बाढ़ की वजह से अब तक छप्पन लोगों की मौत हो गई है,
इजरायल और हिजबुल्लाह के बीच जंग और तेज होती नजर आई। दोनों ही एक दूसरे पर लगातार ताबड़तोड़ हमले करते दिखे।
जिसे इजराइल और लेबनान बॉर्डर के पास तबाही का मंजर दिखाई दिया। लगातार हमलों की वजह से बॉर्डर के पास जंगलों में भीषण आग लग गई। जंगलों में लगी भीषण आग की वजह से धुएं का गुबार उठता दिखा। आग ने बड़े हिस्से को अपनी चपेट में ले लिया, जिसकी भयानक तस्वीरें भी सामने आई। तेज हवा की वजह से आग और तेजी से फैलती हुई दिखी, जिससे लोग अपने घरों को छोड़ने के लिए मजबूर हो गए। वहीं जंगलों में लगी भीषण आग को बुझाने का काम तेजी से जारी है। आपको बता दें, लगातार हमलों की वजह से बॉर्डर के पास लोगों के घर पूरी तरह से बर्बाद हो गए हैं।
अगली खबर चीन से, जहां दो कुत्तों की शादी धूमधाम से की गई, जिसमें करीब पचास से ज्यादा मेहमान शामिल भी हुए। और अब इस अनोखी शादी की तस्वीरें सामने आई हैं, आप भी देखिए।
आपको जानकर हैरानी होगी कि दोनों की शादी के लिए शानदार सजावट भी की गई थी। लोगों को बुलाने के लिए इंसानों की शादी की तरह इनविटेशन कार्ड भी बनाए गए थे। दोनों की शादी के लिए स्पेशल केक का भी इंतजाम किया गया था और शादी पूरी होने के बाद डॉग्स को मिठाई के तौर पर केक खिलाया गया, जिसके बाद शादी में आए लोगों के लिए डिनर का आयोजन किया गया। साथ ही कुछ मेहमान अपने पालतू जानवरों को भी इस शादी में लेकर आए थे। आपको बता दें कि चीन में पालतू जानवर की शादी लगातार बढ़ती जा रही है। चीन में ये एक पालतू जानवरों की शादी का ट्रेंड बनाया गया है।
चीन में इंसान जैसा एक रोबोट तैयार किया गया है जो इंसानों जैसे ही सब कुछ करता नजर आया। इसका नाम किंगलोंग रखा गया।
रोबोट बिल्कुल इंसानों की तरह पैरों पर चलता, दौड़ लगाता और कूदता नजर आया। इसके अलावा ह्यूमनाइड रोबोट बहुत ही आसानी से चीजों को हाथ में पकड़ता भी दिखा। साथ ही ह्यूमनाइड रोबोट किंगलोंग सामान को एक जगह से उठाकर दूसरी जगह पर रखता भी नजर आया। किंगलोंग इंसानों की तरह सिर्फ दिखता ही नहीं, सोच भी सकता है। ये रोबोट शंघाई की एक कंपनी ह्यूमनाइड रोबोट्स ने तैयार किया है। रोबोट किंगलोई की लंबाई एक दशमलव आठ दो मीटर और वजन अस्सी किलोग्राम बताया गया। कंपनी ने इस रोबोट के साथ वर्ल्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कॉन्फ्रेंस दो हज़ार चौबीस में हिस्सा लिया।
अमेरिका में कई जंगलों में भीषण आग लगी हुई है, जिसे बुझाने के काम में आधुनिक हेलीकॉप्टर्स भी लगाए गए हैं। ऐसे हेलीकॉप्टर भारतीय सेना भी इस्तेमाल करती है। फिलहाल ये हेलीकॉप्टर जंगल की आग बुझाने के काम में लगे दिखाई दिए।
तस्वीरों में जो हेलीकॉप्टर अमेरिका के ओरोविले शहर के जंगली इलाके में लगी आग को बुझा रहे हैं, वो शीनूक हेलीकॉप्टर है। यह हेलीकॉप्टर बांध से पानी भरकर जंगल में लगी आग के ऊपर डाले जा रहे हैं।
हेलीकॉप्टर की मदद से तेजी से आग के ऊपर पानी का छिड़काव हो रहा है, जिससे आग को फैलने से रोकने में मदद मिल रही है। ओरोविले शहर में अनियंत्रित आग से दो हज़ार एकड़ के जंगल जल गए और तेरह हज़ार निवासियों को अपने घरों से भागने के लिए मजबूर होना पड़ा।
चीन को अपने मिशन शेनझोउ अठारह में एक और बड़ी उपलब्धि मिल गई है। अंतरिक्ष स्टेशन पर सवार शेनझोउ अठारह चालक दल ने अपने दूसरे अंतरिक्ष भ्रमण को पूरा किया।
इस दौरान चालक दल ने कई कामों को सफलतापूर्वक पूरा किया। मिशन की शुरुआत अंतरिक्ष यात्री ली कांग ने मेंटियन स्पेस लैब मॉड्यूल का हैच डोर खोलकर किया, जिसके बाद ली ने स्पेस वॉक शुरू की और ऑपरेशन पॉइंट पर गए। फिर दूसरे अंतरिक्ष यात्री ने स्पेस स्टेशन से जुड़े डिवाइस को ऑपरेशन पॉइंट पर लगा दिया। इस दौरान ली कांग ने उनकी मदद की। इस बीच तीसरे यात्री ने कोर मॉड्यूल के अंदर रहकर दोनों की मदद की। चीन का ये मिशन लगभग छह घंटे तक चला। इस मिशन में ग्राउंड टीम और अंतरिक्ष स्टेशन के रोबोटिक आर्म की मदद से किया गया। मिशन पूरा होने के बाद दोनों अंतरिक्ष यात्री कोर मॉड्यूल में वापस आ गए। पूरे मिशन के दौरान तीनों की कैमरे के जरिए मॉनिटरिंग की गई। आपको बता दें, चीन ने पूरे मिशन का एक तिहाई हिस्सा पूरा कर लिया। पच्चीस अप्रैल को चीन ने इन यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजा था। वहीं चीन का दावा है कि शेनझोउ अठारह चालक दल के सदस्य तकरीबन छह महीने तक स्पेस स्टेशन में रहेंगे और वहां पर कई रिसर्च करेंगे।
Zee News.